Hey all right and welcome to all. देखिए अभी तक हमारी क्लास कुछ पाँच क्लासेज छः क्लासेज हो चुकी हैं और इनिशियल से हमने कुछ दस पेजेस तक कर लिए हैं, ठीक है। यहाँ से देखिए सबसे पहला था कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पूरा पढ़ना, और उसके बाद हमारा था शेड्यूल, ये टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम हमने देखा था। उसके बाद हमने सोर्सेज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, अपने संविधान में कौन सी चीज़ कहाँ से ली, डायरेक्टली यहाँ से पढ़ा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हमने पूरा पढ़ लिया है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक थे, हर एक पर्टिकुलर पॉइंट को, एक टर्म को पूरे डिटेल में हमने समझा है। फ्रेटर्निटी क्या प्रियम्बल पार्ट है या नहीं, ये भी जाना है। नाउ बात करते हैं आज का नया टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट एनालिसिस यहाँ पर ये किया जाएगा, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन हम पूरा पढ़ चुके हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं वो कर चुके हैं। अब यहाँ पर हम मेजर पार्ट ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन का जो पहला चैप्टर होगा ना, कॉन्स्टिट्यूशन का उस बुक का जो पहला चैप्टर होगा, उस पहले चैप्टर में क्या लिखा है उसको हम डिटेल में जानते हैं। यहाँ से यहाँ से एक्चुअल में आर्टिकल की शुरुआत होगी और हर आर्टिकल आपको रटा होना चाहिए क्योंकि पर्टिकुलर आर्टिकल में ही आपके क्वेश्चन फ्रेम होंगे। 2021 2020 आप सक्सेसिव, अ, जो क्वेश्चन देखो जैसे आए हैं ईयर वाइज आपको ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना। स्टार्ट करते हैं आज का पहला टॉपिक, आर्टिकल 1 टू 4। सबसे पहले है आर्टिकल 104 तक अंडर पार्ट 1। पार्ट 1 में क्या-क्या लिखा है उसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। आर्टिकल 1 में बताया गया है India that is Bharat as a union of state, not federation of state. Article 1 में यहाँ पर इंडिया को दर्शाया गया है, बोला गया है कि इंडिया दैट इज़ भारत, मतलब आपसे पूछा जाएगा आर्टिकल 1 में कौन-कौन से शब्द, क्या हिंदुस्तान शब्द भी मेंशन है क्या, क्या दूसरा शब्द भी मेंशन है क्या? नहीं। आर्टिकल 1 में एक तो इंडिया मेंशन है, एक भारत मेंशन है, ठीक है, इंडिया दैट इज़ भारत, और वो है यूनियन ऑफ स्टेट, ना कि फेडरेशन ऑफ स्टेट। ऐसा क्यों? क्योंकि फेडरेशन होता तो अमेरिकन फेडरेशन हमने पढ़ा है कितना ज़्यादा स्ट्रांग है, राज्यों के पास पावर है कि वो अलग हो जाए, पर क्या भारत के राज्यों के पास पावर है ऐसी? उत्तराखंड चाहे तो भारत से अलग हो सकता, नहीं हो सकता, बट अमेरिका का कोई राज्य ऐसा है वो अलग हो सकता है। बिकॉज फेडरेशन ऑफ स्टेट क्यों नहीं है? It is not result of agreement between the state. राज्यों ने ऐसे मिलके एग्रीमेंट बनाया नहीं है कि हम एक देश बनाएंगे। And there is no right to secede from the states, for the states आप हट नहीं सकते, इंडिया से हट नहीं सकते, अलग नहीं हो सकते। तो जनरली हमारा फेडरेशन ऑफ स्टेट नहीं है, इसको यूनियन ऑफ स्टेट बोला जाता है। इसके पीछे बेसिक सा कारण यही है कि ये हमारे राज्यों के बीच में कोई एग्रीमेंट नहीं था कि एक इंडिया बनाएंगे, ठीक है, ऐसा। और पर्टिकुलर इसका मतलब ये भी रहता है कि कोई राज्य अलग नहीं हो सकता।
ठीक है, अब हमारे दो शब्द आते हैं। मैं आपसे कहूँगा यूनियन ऑफ इंडिया, कोई कहेगा यूनियन ऑफ इंडिया, ये ऑलरेडी मैं प्रीवियस लेक्चर में बता चुका हूँ। एक तो आएगा यूनियन ऑफ इंडिया, ठीक है, एक आएगा territory of India, territory of India. दो चीज़ें हैं ना, एक है यूनियन ऑफ इंडिया, एक है टेरिटरी ऑफ इंडिया। ठीक है, आज पर्टिकुलर 22 नवंबर है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, साढ़े आठ बजे लिंक होता है, बट उसमें ही सिमिलर टाइम लगता है। बट मैं सोच रहा हूँ कि डेढ़ घंटे, बहुत सारे लोगों ने सजेशन ये दिया कि लाइव एक हफ्ते में एक लाइव कीजिए। आज मंडे है, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे को, मंडे ट्यूसडे ऑफलाइन, वेडनेसडे को लाइव, फिर फ्राइडे सैटरडे, इस तरह से हम करेंगे। बट मेजर एम यही रहेगा यार, चाहे लाइव हो या ऑफलाइन हो, आपको पर्टिकुलर क्या होना चाहिए समझ में आ जाना चाहिए। तो अब बात यहाँ आती है, एक होता है यूनियन ऑफ इंडिया, एक होता है टेरिटरी ऑफ इंडिया। बात यह आती है कि कौन सा वाइडर एक्सप्रेशन है, यूनियन ऑफ इंडिया है या टेरिटरी ऑफ इंडिया। अगर टेरिटरी ऑफ इंडिया की मैं बात करूं तो इसमें स्टेट भी आता है, यूनियन टेरिटरी भी आती हैं, या हम कोई सपोज इंडिया ने चाइना को पूरा हड़प लिया तो वो भी पूरा टेरिटरी ऑफ इंडिया में आएगा। यूनियन ऑफ इंडिया में सिर्फ राज्य आएंगे, उत्तराखंड सिर्फ स्टेट, यूनियन टेरिटरी भी नहीं आएंगी। ठीक है, तो ऐसा कैसे पता चलता है हमें? अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 1 से। Territory of India can be classified into three categories. Bharat की टेरिटरी में आप बोलोगे कि भारत के अंदर कौन कौन आता है, आप कहोगे टेरिटरीज ऑफ द स्टेट्स, ठीक है, टेरिटरीज ऑफ द स्टेट, राज्यों की सीमाएं। दूसरा यूनियन टेरिटरीज और territories acquired by government of India, मतलब टेरिटरीज ऑफ द स्टेट, यहाँ तो राज्य की बात कर रहे हैं, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गोवा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, फिर सेवन सिस्टर हो गई नॉर्थ ईस्ट की, फिर केरला, उड़ीसा हो गया, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, राइट, कोलकाता हो गया, ये टेरिटरीज ऑफ स्टेट में आएगा। यूनियन टेरिटरी में पुडुचेरी हो गया, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli. अब ये एक ही है, 3 दिसंबर 2019 को ये एक ही मर्ज करके दो यूनियन टेरिटरी थी पहले, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli, इन दोनों को मर्ज करके एक ही में बदल दिया यूनियन टेरिटरी में। तीसरा है territory acquired by the government of India. अब तीन टेरिटरीज से आप भारत को बता सकते हो कि ये भारत का एरिया है, टेरिटोरियल एरिया है। बट इन शब्द में कौन सा टर्म इस पर्टिकुलर एरिया को डिफाइन करता है? देखो, territory of India is a wider expression than union of India because union of India only implies states. Union of India implies states या ओनली इंप्लाइज स्टेट यहाँ पर शब्द में डालना चाहूँगा। वेयर एज टेरिटरी ऑफ इंडिया का मतलब ये होता है स्टेट भी होंगे, यूनियन टेरिटरी भी होगी, territories that may be acquired, जो भारत फ्यूचर में पाकिस्तान पर हमला करके पाकिस्तान को अपने अंदर ले लेगा तो पाकिस्तान वाली पूरी टेरिटरी अपनी हो जाएगी, एक भारत जो पहले बन जाना था वो अब बन जाएगा, राइट। अब ये आर्टिकल वन में सिर्फ इससे ज़्यादा कुछ नहीं लिखा है। आप कहोगे सर क्या ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में भी यही लिखा है? मैं कहूँगा यस, आर्टिकल में कुछ ज़्यादा डिफरेंस होता ही नहीं है यार। आर्टिकल तो सिंपल जो लिखा है वो लिखा है, उसमें एक्स्ट्रा ऐसा नहीं है कि ये शॉर्टकट डाला है। जो शेड्यूल होंगे ना, शेड्यूल में लिखे रहते हैं। किसी आर्टिकल को और ज़्यादा बताना है, शेड्यूल वन है, शेड्यूल वन में टेरिटरी आती है और टेरिटरी में हर एक राज्य का नाम आपको देखने को मिल जाएगा। उत्तराखंड का भी जो जो मैंने बोले वो सब शेड्यूल में। तो हर एक आर्टिकल के लिए कुछ शेड्यूल बने रहते हैं, उन शेड्यूल में उनकी पूरी जानकारी होती है। आर्टिकल वन क्लियर। फिर आर्टिकल वन में India that is Bharat, Bharat के कितने नाम हैं? दो नाम हैं, एक तो भारत खुद इंडिया है, एक भारत है। क्या हिंदुस्तान है? नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हिंदुस्तान शब्द आर्टिकल वन में है, और यूनियन ऑफ स्टेट बोला गया है ना कि फेडरेशन ऑफ स्टेट, ठीक है, ओके। आर्टिकल टू में क्या है फिर? आर्टिकल टू, अब देखो एक स्टोरी की तरह समझो इसको। सबसे पहले आर्टिकल में हमारे जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, जो ड्राफ्टिंग कमेटी है, जो मेकर है, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, उनके माइंड में क्या आया होगा? सबसे पहले आर्टिकल में तो हम ये बताते हैं कि हमारा भारत कहाँ से कहाँ तक है, उसकी जोग्राफिकल जो एरिया है वो कहाँ से कहाँ तक है। अब आर्टिकल टू में खुद स्टोरी सोचो क्या आ सकती है। Article two grant two powers to parliament. Article two में पार्लियामेंट को दो पावर दी गई हैं। आर्टिकल टू में पार्लियामेंट को दो पावर दी गई हैं। पहला, power to admit new state, power to admit new state already in existence, जो पहले से ही है उसके बाद उसमें से एक नया जो है राज्य लाओ। Power to establish new state, states non existent before. एक तो हो गया जैसे आंध्र प्रदेश हो गया, आंध्र प्रदेश से निकल गया तेलंगाना, ठीक है, आंध्र प्रदेश से क्या निकल गया? तेलंगाना निकल गया। तो पर्टिकुलर, तो ये आर्टिकल टू पावर देता है पार्लियामेंट को। तो इससे क्या समझ में आता है, हमारी जो संसद है, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, हमारी जो पार्लियामेंट में तीन चीज़ें आती हैं ना, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, इनके पास पावर दी गई है। एक तो ऑलरेडी जो एग्जिस्टेंस स्टेट है उनमें से एक नया स्टेट को आप शामिल कर लो भारत में। दूसरा, पार्लियामेंट के पास ये भी पावर होती है कि एक नया राज्य ही बना दो, स्टेट नॉट एग्जिस्टेंट बिफोर, ठीक है। आर्टिकल टू में समझ में आ गया, स्टेट बनाने की पावर है। पहले तो आर्टिकल वन में टेरिटरी हो गया, आर्टिकल टू में क्या होगा, जो हम बनाएंगे, पार्लियामेंट जो बनाएगी उसकी पावर होगी। और यही जो मैंने पीडीएफ दी है, बार बार इसको रिवाइज करते रहो ना, इतना ईजी हो जाएगा आपके लिए, पूछो मत, ठीक है। आर्टिकल थ्री में क्या है, authorise parliament to, article three authorise parliament to deal with internal readjustment of territories of constituent of union of India, that is states.
ठीक है, आर्टिकल 3 में क्या है, आर्टिकल 3 ऑथराइज करती है पार्लियामेंट को कि आप इंटरनली री एडजस्टमेंट कर सकते हैं territories of constituent of union of India का। री एडजस्टमेंट कहने का मतलब उत्तराखंड की बाउंड्री कितनी हो सकती है, उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश का कोई जिला उत्तराखंड में डालना है तो वो डाल सकते हो। तो री एडजस्टमेंट ऑफ टेरिटरीज मतलब जो ऑलरेडी सीमाएँ बनी हुई हैं ना, आर्टिकल 3 में उन सीमाओं में री एडजस्टमेंट की पावर पार्लियामेंट को ही देता है। और इसके लिए एक अगर बिल लाया जाएगा तो पहला रिकमेंडेशन ली जाएगी प्रेसिडेंट की, ये चीज़ याद रखना, प्रायर रिकमेंडेशन ऑफ प्रेसिडेंट। ठीक है, आर्टिकल 3 में अगर पार्लियामेंट क्या करती है, कॉन्स्टिट्यूएंसीज बदलती है यूनियन ऑफ इंडिया जो कि स्टेट्स हैं उनकी अगर टेरिटरीज बदल रही हैं, रीएडजस्टमेंट हो रही है, तो इस बिल को लाने से पहले प्रायर रिकमेंडेशन किसकी चाहिए होगी, राष्ट्रपति की। दूसरा, should be referred to concerned state legislature for its views. और कंसर्न्ड स्टेट मतलब सपोज उत्तर प्रदेश का एक जिला उत्तराखंड में सपोज मिला रहे हैं कि ये अब जो ये जिला है वो उत्तराखंड की बाउंड्री के अंदर आएगा, तो ऐसा करने से पहले प्रायर रिकमेंडेशन एक तो राष्ट्रपति की लेनी पड़ेगी, ठीक है, प्रायर रिकमेंडेशन। नाउ नेक्स्ट है, laws made under article 2 and article 3 shall not be considered as constitutional amendment under article 368। सबसे बड़ा जो डिटेल हम आपको बता रहे हैं ये ये है, कोई भी कानून, यानी कि देखो आर्टिकल 2 में क्या था, अगर सोचो कोई ऑलरेडी राज्य है उसमें से एक राज्य हम दूसरा बना दे रहे हैं, तो क्या इसको आर्टिकल 368 यानी कि अमेंडमेंट के अंदर कंसिडर किया जाएगा? आंसर है नो। ठीक है, किसी एक नए राज्य को बना रहे हैं तो आर्टिकल 368 के अंदर कंसिडर किया जाएगा? आंसर है नो। ठीक है, रीएडजस्टमेंट किया जा रहा है, उत्तर प्रदेश के कुछ जिले हैं उसको उत्तराखंड में मिला दिया जा रहा है, तो क्या इसको आर्टिकल 368 के अंदर यानी कि किसी एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंदर या एज ए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की तरह इसको कंसिडर किया जाएगा? आंसर है हमारा नो, जो कि सबसे बड़ा PRELIMS का फैक्ट यही है, laws made under the article 2 article 3 shall not be considered as constitutional amendment under article 368। If any territory has to be ceded to a foreign country, अब यहाँ तक समझ में आ गया होगा, यहाँ तक पूरा क्लियर है आपको। आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 में कोई भी बदलाव किए जाएँगे उसको अमेंडमेंट के अंदर कंसिडर नहीं किया जाएगा। नाउ नेक्स्ट है, if any territory has to be ceded to a foreign country, suppose मान के चलो भारत का कोई भी ऐसा छोटा सा हिस्सा है, जैसे हमने बांग्लादेश को दिया था, ठीक है, बांग्लादेश को दिया था। अभी हम देखेंगे। It can not happen under article 3। अगर हम कोई टेरिटरी देना चाह रहे हैं किसी को तो ये आर्टिकल 3 के बेसिस पे नहीं होगा। It needs an amendment with constitutional under article 368। इसमें एक क्या चाहिए होगा, संविधान में बदलाव चाहिए होगा अगर हम किसी टेरिटरी को अपनी दे रही हैं। आप कहोगे सर एग्जाम्पल दो दो, मैं कहूँगा हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट अपने आप में ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस दौरान क्या हुआ था ना, हमारे बहुत सारे नदी के पास वाले हिस्से और बांग्लादेश से मिले जो हिस्से हैं उनमें हमने कुछ तो बांग्लादेश से हमने अपने में लिए थे, कुछ इनक्लेव क्या किए थे, इनक्लेव कुछ नहीं होते, इनक्लेव्स होते हैं कुछ एरिया, जैसे ये ये माउंटेन एरिया है, ठीक है, अब ये इंडिया बांग्लादेश से रुके हुए हैं, यहाँ पर कुछ बांग्लादेशी रह रहे हैं बट इंडिया की अभी पेट्रोलिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पर तब बात की गई कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो बॉर्डर है और बॉर्डर के बीच में जो एक्चुअल में लाइन होती है ना, तो उनमें कुछ इनक्लेव बांग्लादेश को हमने सीट कर दिए, कुछ बांग्लादेश के पार्ट हमने खुद लिए। तो जब भी ऐसा करेंगे कि अपनी कोई पार्ट, भारत का कोई ज़मीन का हिस्सा मैं किसी दूसरे देश को दे दूं, ठीक है, किसी दूसरे देश को दे दूं, तो आप क्या करेंगे, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में घोषित करेंगे, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में डाल देंगे। तो समझ में आ गया। तो आर्टिकल 2 और 3 के के अंदर जो भी चेंजेस किए जा रहे हैं वो अंडर आर्टिकल 368 नहीं होंगे। बट अगर हम कोई टेरिटरी भारत की देते हैं किसी दूसरे को, ठीक है, किसी दूसरे देश को, तो वहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किया जाएगा अंडर आर्टिकल 368, राइट। अब कौन कौन से नए राज्य आए हैं 1956 के बाद, क्योंकि 1956 के बाद रीऑर्गेनाइजेशन हमारा एक्ट शुरू हो गया था और जो ये नए नए राज्य आ रहे हैं इनको अंडर आर्टिकल 368 के अंदर नहीं रखा जाएगा। देखिए कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई भी नए राज्य बन रहे हैं, कोई पुराने से नए बना रहा है, कोई था ही नहीं नया बना दिया जा रहा है, किसी रीएडजस्टमेंट करा जा रहा है, वो अंडर आर्टिकल 368 हम नहीं रखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट ऐसा NCERT में और LAXMIKANT में आपको इन सब के नोट्स को एक्सट्रैक्ट करके ये पॉइंट दिया है। आपको अभी NCERT या POLITY LAXMIKANT पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप ये पढ़ लीजिए और इससे रिलेटेड अगर LAXMIKANT में कोई टॉपिक है तो उस चैप्टर को रिफर कर लीजिए, इससे ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा। देखिए क्या हुआ, new states that came into existence after 1956, नए नए राज्य जो आ गए 1956 के बाद। अब देखो इनकी, आप कहोगे सर क्या ट्रिक है क्या इनकी जो मैं बना सकता हूँ, बना सकता हूँ क्या? यस, मैं कहूँगा एक ट्रिक है, ये देखो ट्रिक। अब देखो मैं बहुत इजी वे में समझा रहा हूँ, आप ये लिखोगे ना, यूट्यूब पे सर्च करो स्टेट, चलो ऐसा जो ये पूरी एक्चुअल में मीनिंग है ये देखो 3000 लोगों ने देखा है। Easy tricks, easy to remember tricks to remember reorganisation of state, state reorganisation trick PR publication, आप सर्च करो, आप सर्च करो, 9 मिनट की ये वीडियो है, मैं आपको शो करता हूँ।
ये देखिए मैं चला देता हूँ इसको आप लोगों के लिए।
ट्रिक यानी कि अब नए स्टेट्स को ना महाराष्ट्र, देखो ये साथ साथ में देखते भी जाओगे तो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ से लेके चेंज ऑफ नेम्स तक अब मैं पूरा पढ़ाऊंगा, यानी कि अब चैप्टर खत्म होने वाला है। बुक से इतना ही था। अब देखो इस ट्रिक को याद करने के लिए जो है एक चीज याद रखो कि कार खरीदनी है, ठीक है। इस ट्रिक को याद करने के लिए ये सोचो कि कार खरीदनी है और तभी ये आपको ट्रिक समझ में आएगी। तो रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट मतलब 1956 के बाद कैसे कैसे नए राज्य इंक्लूड होते रहे सीक्वेंस वाइज में, वो चीज़ आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। बाकी LAXMIKANT में यही चीज़ महाराष्ट्र बगल बगल में मैच भी करते रहो ताकि आपका ये ट्रिक काम आए। तो आपकी माइंड में ये ट्रिक ऐसी घूमनी चाहिए। यूपी, UPSC में आपसे कभी क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस नहीं पूछेगा, बट हम रिस्क नहीं ले सकते। UPSC अगले साल 2021 में पूछ दे सपोज, हम, हम ही तो रिस्पॉन्सिबल होंगे खुद के लिए वो कि यार हमने UPSC पूछता नहीं है तो हमने नहीं किया, बट एक बार कर लो, ठीक है। ओके, स्टेट पीसीएस के लिए तो कर ही लो।
अब देखिए कहने का मतलब ये है, ये आपको यूट्यूब पर अलग से देखनी है या मैं इसको ऐड कर दूंगा, ठीक है। बहुत अच्छी ट्रिक है। अब देखो हर चीज़ में ऐसा नहीं है कि यार ये फैक्चुअल है तो इसको मैं छोड़ दूं, ऐसा नहीं होना चाहिए। पर्टिकुलर अगर आप देखेंगे यहाँ पर क्या है, मैं डायरेक्टली आपको बता देता हूँ, आपके 9 मिनट वेस्ट नहीं होंगे। एक ट्रिक बहुत सिंपल सी ट्रिक है। ट्रिक क्या है, सबसे पहले एक तो ये याद रखो फैक्चुअल में आंध्र प्रदेश जो है 1953 में बना था, 1953 में पहला राज्य लैंग्वेज के आधार पर बना था, फर्स्ट लिंग्विस्टिक स्टेट के बेसिस पर आंध्र प्रदेश पहला राज्य बना था। फिर तेलंगाना इसी से देखो पहला आंध्र प्रदेश बना था और तेलंगाना देखो 2014 में लास्ट में आया, आप सबको याद होगा। तो बहुत सिंपल है, महात्मा गांधी को एक कार खरीदनी है तो ये पूरी स्टोरी जो है 9 मिनट के अंदर आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। तो महात्मा गांधी, महात्मा का एम का महाराष्ट्र निकाल दोगे, गांधी का गुजरात निकाल दोगे, ठीक है। तो क्या हुआ, कार खरीदनी थी महात्मा गांधी जी को, तो पहला क्या बनेगा फिर, पहला जो राज्य बनाया महाराष्ट्र, दूसरा गांधी, महात्मा गांधी, ठीक है। और अब वो क्या करते हैं, कार चाहिए तो उनको लोन चाहिए होगा, लोन चाहिए होगा तो वो कहाँ जाते हैं, सबसे बड़े एक इंडिया का सबसे बड़ा बैंक दादर एंड नगर हवेली में है, तो वो कहाँ चले जाते हैं, दादर एंड नगर हवेली में चले जाते हैं, ठीक है। वहाँ पर उनको क्या बनाएंगे, अब लोन है तो उनको डीडी डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा, ठीक है। तो दमन एंड दीव, अब ये चीज़ सीक्वेंस आप लगातार देखते रहोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, आप इस चीज़ को समझ जाएंगे, ठीक है। मैं ज़्यादा इसको एक्सप्लेन नहीं करता, आप ये वीडियो चेक कर लेना। समझ में आया? तो महात्मा गांधी लोन लेने गए, महात्मा गांधी, अब बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी नहीं गई हैं जो कि मैंने उस पर्टिकुलर वीडियो में एक्सप्लेन करी हुई हैं। देखो 1960 में हमारे तीन चीज़ें बनती हैं, महाराष्ट्र, और गुजरात। और गुजरात कहाँ से? बॉम्बे से ही अलग हुआ है, ये चीज़ याद रखना। तो 1900, हालांकि इससे पहले उन्नीस सौ तिरपन में हमारा आंध्र प्रदेश बन चुका है, लैंग्वेज के आधार पर, भाषा के आधार पर हमारा हुआ जो है स्टेट बना। अब 1960 आते आते क्या हुआ, 1956 में तो बोला ना कि हमारे जितने भी राज्य अभी अरेंज किए गए हैं उनको अलग तरीके से फिर से अरेंज कीजिए। तो 1960 में हमारे दो राज्य बने, महाराष्ट्र और गुजरात। और गुजरात हमेशा याद रखना बॉम्बे से निकला है। उन <coughs> सॉरी फॉर द पॉज। अब यहाँ पर तो आप देखेंगे सिर्फ राज्य यानी कि स्टेट देख रहे हैं, बट मैंने उस आ, जो ट्रिक है उसमें 1961 Daman and Diu, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli इसके बाद ही बने थे 1961 में, वो चीज़ भी इंक्लूड की गई है जो कि इस पीडीएफ में नहीं है, तो उसके लिए एक अलग सा टॉपिक मैंने बनाया हुआ है। तो ट्राई ये करें, इसी के साथ, इसी के साथ इसी पर्टिकुलर पीडीएफ में आपने इसकी प्रिंट निकाली होगी, इसी प्रिंट में जो हमारी वो 9 मिनट की वीडियो है, अब ये एक घंटे का लेक्चर नहीं रह गया। अब देखो ये जैसे 19 मिनट का वीडियो है, अब ये थोड़ा सा बड़ा होगा, थोड़ा सा बड़ा होगा। वो ट्रिक मैंने कुछ एक साल पहले अपलोड की थी, हालांकि वो बना पहले दी थी, एक साल पहले अपलोड की गई थी, तो आप उसको याद कर सकते हो, ठीक है। तो उन्नीस में अभी यहाँ पर तो सिर्फ स्टेट स्टेट की बात की जा रही है। तो 1960 में पहला महाराष्ट्र, फिर गुजरात, उन्नीस में नागालैंड, 1966 में हरियाणा, चंडीगढ़ और हिमाचल प्रदेश हमारा किससे निकला था? पंजाब से निकला था। 1972 में, ठीक है, 1972 में क्या है, मणिपुर बना, त्रिपुरा बना, मेघालय बना। इसके लिए मैंने एक ट्रिक बनाई है, M T M, M T M, Manipur, Tripura, Meghalaya, उस ट्रिक में आपका मेंशन होगा। सिक्किम याद रखना, सिक्किम के लिए हमेशा एक स्टोरी सामने आती है, वो स्टोरी हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट सिक्किम बना था 1975 में, भारत का राज्य, वो भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किया था। सोचो अभी तक हमने क्या जाना था ना, क्या जाना था, एक नया राज्य लाना है, ठीक है। हालांकि वैसे क्रिएशन शुरू हो गई थी, पर एक आर्टिकल 2 और 3 के अंदर नहीं लाया जाएगा। बट सिक्किम सोचो, जो सिक्किम है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा भारत में शामिल किया गया, ठीक है। तो ये अंडर आर्टिकल किसके अंदर आएगा, 368 के अंदर आएगा। आप ये भी तो कह सकते हो ना सर, एक एग्जांपल बताओ जिसमें हमने बाहर से, एक तो हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हो गया, क्या सर इससे पहले नहीं हुआ था क्या कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज? यस, 1975 में भी हुआ था। हंड्रेड में तो ठीक ही हो गया, अभी का है, इंडिया ने बांग्लादेश को कुछ अपने हिस्से दिए और बांग्लादेश ने कुछ अपने हिस्से आ, इंडिया को दिए। तो 1975 में सिक्किम ऐड हुआ भारत में, और ये थर्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है, डायरेक्टली ये पूछा जा सकता है। 1987 में मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा बना। 2000 में छत्तीसगढ़, पैर छूना, ठीक है, गांधी जी जब अपने वहाँ जाते हैं, गोवा में जाते हैं, जो कि 1987 में बना था। गोवा उनका तीसरा भाई था। और ट्रिक अभी तो ये डायरेक्टली आप देख रहे होगे तो समझ में नहीं आ रहा होगा। तो पैर छूते हैं, छूने का देखो कितना है, सी जे यू. अब ये अभी मैंने रैंडम से चलाई, मैं डायरेक्ट ही ऐसा नहीं है कि पहले प्रिपेयर करता हूँ, ठीक है। ट्रिक वाला मैंने प्रिपेयर नहीं किया था, फिर फिर भी एक साल पुरानी है ये मुझे याद है। पैर छूना, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड, छू छू, ठीक है, पैर छूना। और 2014 में तो तेलंगाना, राइट। इस तरह से हमारे राज्य भारत में इंक्लूड हुए, राइट। 1956 में जब स्टेट का रीऑर्गेनाइजेशन, कोई कहेगा स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट कब शुरू हुआ, आप कहोगे 1956 में। तो इस तरह से हमारे राज्य बने, इंडिया में ऐड हुए। अब हम बात करते हैं कुछ evolution of states and union territories की। देखिए आज 22 नवंबर है, सन मंडे है, तो आपको पर्टिकुलर हर एक क्लास डेली के बेसिस पर साढ़े आठ से दस बजे तक तो लेनी लेनी है। स्टार्ट करते हैं evolution of states and union territories, ठीक है। कौन कौन से नए नए राज्य इवॉल्व हो रहे हैं और यूनियन टेरिटरीज कौन सी आई और क्या उसके लिए कोई कमेटी बैठी क्या? यस, धर कमीशन, कोई कहेगा धर कमीशन किसके लिए है, जेवीपी कमेटी किसके लिए है, फजल अली कमीशन किसके लिए है। तो डायरेक्टली ये PRELIMS में पूछा जा सकता है ये कमेटी किसके लिए बनी है, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन के लिए बनी है। और मान के चलो अगर कोई मॉक टेस्ट दे रहे हो, स्टेट पीसीएस, देखो स्टेट पीसीएस तो डायरेक्टली नॉर्मल होते हैं, POLITY के हर क्वेश्चन इन पूरी वीडियो से सॉल्व कर सकते हो। तो क्वेश्चन ये आएगा, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन जो एक्ट है, मतलब राज्य में सुधार करने की जब भी बात आई, जब नए नए राज्य बनना शुरू हुए, तो उन जब राज्य बनाने जाने की प्रोसेस थी ना, उस कैसे बनाएं करके एक कमीशन अपॉइंट किए गए थे। तो एक कमीशन आता है धर कमीशन। एक तो धर कमीशन याद रखना, देखो भारत के आज़ादी के बाद 1948 में एक कमीशन सरकार ने बना दिया कि यार हमारे राज्य, क्योंकि उस समय क्या था आप सबको पता होगा, आज़ादी से आज़ादी के बाद 1947 में कुछ राज्य ऐसे थे प्रिंसली स्टेट थे, मतलब जिसमें राजा का रूल चल रहा था, है ना। कुछ ऐसे थे जिस जो ईस्ट इंडिया ने कब्जाए हुए थे, उनका रूल चल रहा था। अब किसी को हम पार्ट ए में डाल रहे हैं, किसी को पार्ट बी में डाल रहे हैं, किसी को पार्ट सी में डाल रहे हैं। बाद में क्या हुआ, इन सबको खारिज करके एक ही पार्ट बी तो ख़त्म ही कर दिया था। तो मतलब कोई पार्ट ए में कह रहे हैं कि राजा वाले राज्य रहेंगे, पार्ट ई में जिसने ईस्ट इंडिया कंपनी ने रूल किया है, ऐसा। तो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ही ऐसे कमीशन बनाने शुरू हो गए थे। तो सबसे पहला कमीशन जो हमें याद रखना है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन में वो है Dhar commission 1948, reorganisation of state on the basis of administrative convenience rather than linguistic factor. Dhar commission ने एक सबसे अच्छी रिकमेंडेशन दी, उन्होंने कहा जिसमें प्रशासनिक कन्वीनियंस हो, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस हो, मतलब काम करने में ऑफिस डिपार्टमेंट में कन्वीनियंस हो, इस बेसिस पर आप राज्य बनाओ।
ना कि लिंग्विस्टिक फैक्टर में। ऐसे तो यार भारत में इतनी भाषाएं बोली जाती हैं कि पूछो मत, उतने राज्य बन जाते, है ना। तो धर कमीशन ने डायरेक्टली बोला कि एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के बेसिस पर आप राज्य को बनाओ, रेदर देन लिंग्विस्टिक फैक्टर के बेसिस पर मत बनाओ, ठीक है। चलिए फिर आती है जेवीपी कमेटी, ठीक है। जेवीपी कमेटी, जेवीपी कमेटी 1948 में बनती है। बहुत बड़े बड़े लीडर हैं, नेहरू जैसे लीडर जेवीपी कमेटी में आए हैं। Formally rejected language as the basis for reorganisation of state. इन्होंने देखो धर कमीशन ने भी बोला लैंग्वेज के बेसिस पे नहीं बनेगा, जेवीपी कमेटी ने भी बोला लैंग्वेज के बेसिस पे नहीं बनेगा। अब आप कहोगे देखो 1948 ठीक है, बट जो मैंने अभी ट्रिक दिखाई, जो मैंने यूट्यूब में दिखाया, मैंने तो बता दिया ना आंध्र प्रदेश उन्नीस सौ तिरपन में लैंग्वेज के आधार पर बना है। अगर ये कमीशन लैंग्वेज के आधार पर मना कर रहे हैं तो आंध्र प्रदेश कैसे बन गया 1953 में? उसके लिए आपको जानना पड़ेगा आगे आने वाले कमीशन के बारे में। और आंध्र प्रदेश बनने के लिए बहुत सारे नेताओं ने कंट्रीब्यूशन दिया है। बहुत सारे नेता तो भूख हड़ताल पर बैठे, मतलब उन्होंने ये बोला कि हम मरने तक भूख हड़ताल करेंगे। तो इस बेसिस पर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी रही थी आंध्र प्रदेश में। तभी पहला राज्य बना था लैंग्वेज के आधार पर। फिर उसके बाद ये डिसाइड किया गया, कमीशन ने यह कहा लैंग्वेज के आधार पर राज्य बनेंगे। बाद के जो कमीशन आए उन्होंने कहा लैंग्वेज के आधार पर स्टेट्स बनाएंगे, बट ऐसा नहीं होगा कि वन लैंग्वेज वन स्टेट हम नहीं बोलेंगे, वन लैंग्वेज वन स्टेट का कॉन्सेप्ट नहीं रखेंगे कि मतलब हर एक भाषा के आधार पर हर एक राज्य नहीं बनेगा पर्टिकुलर। अब मैं बात करता हूं फजल अली कमीशन की। फजल अली कमीशन 1955 में बना, submitted its report in September 1955 and broadly accepted language as the basis of reorganization of state. But देखो फजल अली कमीशन ने बोल दिया, जब आंध्र प्रदेश बन गया था ना उन्नीस सौ तिरपन में एक लिंग्विस्टिक आधार पर, अब देशों से, हर एक देश से, देश के राज्यों से, अलग-अलग जगह से, नॉर्थ से, ईस्ट से, वेस्ट से, हर एक राज्य से डिमांड ये आने लगी, हर एक क्षेत्र से कि यार हमारी ये भाषा है, उसके बेसिस पे ये वाला राज्य बना दो। इन्होंने कहा ठीक है, ब्रॉडली हम फजल अली कमीशन ने ये कहा कि हम एक्सेप्ट करते हैं कि भारत के राज्यों को बनाएंगे लैंग्वेज के आधार पर, बट हम ये रिजेक्ट करते हैं कि वन लैंग्वेज वन स्टेट हम नहीं बनाएंगे, हर एक भाषा के आधार पर एक राज्य हम नहीं बनाएंगे। बट उससे पहले 1953 में आंध्र प्रदेश बन चुका है, ठीक है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि अब लैंग्वेज के आधार पर सभी राज्य बनेंगे, उसके पीछे पॉलिटिकल history रही है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहा है।
Based on Fazal Ali commission. अब देखो 1956 में तो Dhar commission, JVP committee, Fazal Ali commission 1955। आप कहोगे सर जेवीपी कमेटी के आप वो तो बताइए जो मेंबर हैं। मैंने कहा बड़े-बड़े नेता हैं, <coughs> सॉरी, जवाहरलाल नेहरू जी हैं, वल्लभ भाई पटेल जी हैं, पट्टाभी सीतारमैया हैं। 1948 में जेवीपी कमेटी आई। इन्होंने लैंग्वेज के बेसिस पर स्टेट बनेंगे इसको पूरी तरह डिनाई कर दिया। फजल अली कमीशन आता है, वो कहता है लैंग्वेज के आधार पर बन सकते हैं, बट हम टोटली रिजेक्ट करते हैं कि एक लैंग्वेज, वन लैंग्वेज के बेसिस पर एक स्टेट नहीं बनेगा। ऐसा उन्होंने धीरे-धीरे कहना शुरू कर दिया। तो अब बात यहीं पर आती है कि फजल अली कमीशन की रिकमेंडेशन पे, फजल अली कमीशन की रिकमेंडेशन पे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 आ जाता है, जिसमें राज्य बनना शुरू हो चुके हैं। 1956 के बाद देखो जो महाराष्ट्र है, गुजरात है, नागालैंड है, हरियाणा है, ये स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बेसिस पर ही आए। और इसके पीछे कितने कमीशन काम कर रहे हैं पता है ना आप लोगों को? Dhar commission, JVP committee, Fazal Ali commission, तीनों ही कमीशन जो आए थे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन के लिए आए थे। अब फजल अली कमीशन ने कह दिया कि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 आएगा। स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का मतलब क्या होता है? एक्ट में जिसने पहले से देखी है हमारी वीडियो उन सबको पता है। एक बिल एक्ट कैसे बनता है, लोकसभा में जाएगा, राज्यसभा में जाएगा, फिर प्रेसिडेंट के पास साइन होंगे। तो वही चीज है, 1956 का एक्ट आ चुका है। And seventh constitutional amendment act यहां पर चेंज किया, led to abolition of four fold classification of state and formation of 14 state and 6 union territory. सबसे बड़ा चेंज यहां पर यही हुआ 1956 में कि संविधान में सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया, जिसमें हमारे पहले 1956 से पहले ना हमारे जो राज्य थे वो बंटे थे, पार्ट ए में, पार्ट बी में, पार्ट सी में, पार्ट डी में। इन चारों फोल्ड के क्लासिफिकेशन को अबॉलिश कर दिया गया। हालांकि आपको टू द पॉइंट ये जानने की जरूरत नहीं है कि पार्ट बी में कौन से राज्य थे, बट फिर भी मैं बता देता हूं, चलो ठीक है, पर वो ऐसे रैंडम हो सकते हैं, मैं नॉर्मल बता रहा हूं, आपको जानने की जरूरत नहीं है। जानने की जो जरूरत है वो यहां पर वाली है, ठीक है, ये जो यहां पर वाली है, ये देखिए क्या है कि हमने कहा 1956 से पहले पार्ट ए में मैंने कहा ऐसे राज्य होंगे जो राजा रूल करते होंगे, ऐसे राज्य होंगे जिसमें पहले से राजा का रूल है। पार्ट बी में कौन से होंगे?
सपोज मान के चलो जो ईस्ट इंडिया कंपनी रूल करती थी, पार्ट सी कौन से होंगे जिसमें यूनियन टेरिटरी आ जाएंगी। तो इन सब का क्लासिफिकेशन ख़त्म कर दिया गया 1956 में और एक ही क्लासिफिकेशन रखा, एक ही क्लासिफिकेशन रखा कि एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के बेसिस पे और हल्का लैंग्वेज के आधार पर हम राज्य बनाना शुरू करेंगे और एक ही लिस्ट में रखेंगे। अभी ऐसा थोड़ी ना कहते हो ना उत्तराखंड पार्ट ए में है, आ, ये कलकत्ता पार्ट सी में है, ऐसा नहीं कहते हो, पहले पार्ट में थे। नाउ बात करते हैं सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में जो राज्यों का जो क्लासिफिकेशन था, पहला पार्ट ए पार्ट बी, पहला आज़ादी से पहले तो ऐसा ही था भाई, और आज़ादी के बाद मतलब आज़ादी के बाद तो ऐसा ही था कि राज्यों को part A part B part C इनमें रख दिया गया था, ठीक है। अब जब 1956 का एक्ट आता है तो हमारे पास अब नए साफ सुथरे जो बच्चे हैं वो निकल कर आते हैं 14। भारत के बच्चे हैं ये अलग अलग, भारत के इंडिया के बच्चे हैं 14 अलग अलग बच्चे निकल कर आए, 14 अलग अलग राज्य निकल के आए और उसमें 6 यूनियन टेरिटरी निकल के आई। अभी भारत कितने चीज़ों से बना है, भारत के अभी कितने बच्चे हैं आप सबको पता है। भारत के हैं 28 राज्य और 8 यूनियन टेरिटरी हैं, ठीक है। मैं अभी सबके नेम भी बोलूँगा, फिर ज़रूरी नहीं है कि ये चेंज हो जाए पर्टिकुलर, बाद में चेंज होंगे, बट अभी तक के ये मतलब डायनेमिक पोर्शन होता है, स्टैटिक पोर्शन नहीं होता, राज्य बदल में चेंज होते रहते हैं। जैसे यूनियन टेरिटरी, पहले जम्मू एंड कश्मीर था, पहले 29 राज्य थे ना, जम्मू एंड कश्मीर अलग होके एक तो लद्दाख बन गया, एक जम्मू एंड कश्मीर बन गया, दो यूनियन टेरिटरी बन गई, मतलब स्टेट था, मतलब 29 स्टेट थे, 28 बच गए। समझ में आ गया? मैंने कहा ये डायनेमिक है, बाद में चीज़ें बदलती भी रहेंगी, तो एक बार रट लो, जब तक एग्जाम है तब तक एक बार चेक कर लो, कोई बना तो नहीं। 2019 में आप सबको पता है Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli अब एक ही यूनियन टेरिटरी है। बहुत सारे बच्चों के माइंड में ये भी क्वेश्चन आता है कि ये दोनों यूनियन टेरिटरी सर एक ही क्यों बना दी गई? बहुत सिंपल है यार, अलग अलग यूनियन टेरिटरी होती है, अलग अलग एडमिनिस्ट्रेशन करना पड़ता है अलग अलग जगह के लिए एलजी, बट एरिया छोटा है, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस हमें देखने को मिल रही है, तभी इन दोनों को हमने एक ही में बना दिया। तो फर्स्ट लिंग्विस्टिक स्टेट, हालांकि जो मैंने अभी तक ट्रिक में बताया था वो यहाँ पर भी इंक्लूड कर दिया। पहला लिंग्विस्टिक स्टेट मतलब जो भाषा के आधार पर बना था उस राज्य का नाम है आंध्र प्रदेश, जो कि बना था 1953 में, ठीक है। तो आर्टिकल 1 2 3 आप पूरा कंप्लीट कर चुके हो। आर्टिकल 1 से लेके 4 ही तक इंपॉर्टेंट है, जो कि पार्ट 1 में दिया गया। आप कहोगे सर आर्टिकल 4 क्यों नहीं मेंशन है? मैं कहूँगा ज़रूरत ही नहीं है सर आपको याद करने की, तभी तो ये PRELIMS के लिए स्पेसिफिक नोट्स है, है ना। तो यूनियन एंड टेरिटरी वाला आज का पूरा जो चैप्टर है, अब यूनियन एंड टेरिटरी वाला जब भी चैप्टर आता है ना, आप इसको LAXMIKANT से भी देख सकते हैं, और उसके बाद यूनियन एंड टेरिटरी जो LAXMIKANT एमसीक्यू है, मॉक अटेंड कीजिए, आप टू द पॉइंट इन सब क्वेश्चनों को कर पाएंगे। बहुत बार बच्चे कहते हैं सर LAXMIKANT भी करें। हाँ, LAXMIKANT कर सकते हो ना, LAXMIKANT यूनियन एंड टेरिटरी मैंने पढ़ा दिया है, तो LAXMIKANT की एक रीडिंग डाल दो। कोई फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आपको लगता है तो आप क्या करो, ये पीडीएफ आपने प्रिंट करवाई है, यहाँ पर देखो स्पेस बचा है मस्त सा, इसमें लिख दो, इसमें ऊपर से लिख दो, और लिखी हुई चीज़ जो आपने लिखी हुई चीज़ है वो मुझे भेज दो व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि पता चले आप कैसा काम कर रहे हैं, कैसा आ रहा है, राइट। अब नया जो चैप्टर होगा वो सिटीजनशिप हम कराएंगे नेक्स्ट उसमें। आज से आपके दो दो लेक्चर आ जाएंगे। ऑफलाइन में ज़्यादा, अ, कंज्यूम होगा, मैं इसको अभी भेज देता हूँ, अ, रिकॉर्ड होते ही। अ, अभी बजा है देखो, अभी 5:48 बजा है, ठीक है। वैसे तो 8:30 का टाइम है, पर ये ऑफलाइन है 5:48। एक और जो चैप्टर है सिटीजनशिप वाला नेक्स्ट है, अ, वो मैं आपको दोबारा भेजूंगा आज ही 8:30 बजे तक, या 9 बजे तक, या 10 बजे तक, जब भी होगा, या कल भेजूंगा। पर 2-3 अब जल्दी जल्दी हमें इसको करना है, ठीक है। अभी हमारे कुछ, अ, पेज हो गए हैं, देखो 10 पेज तक हो गए हैं, ठीक है। पेज है हमारे कितने, साठ ही, साठ ही पेज हैं, 10 पेज हमारे कंप्लीट हो चुके हैं और जल्दी जल्दी हम इनको करेंगे। और UPSC POLITY का और साथ ही साथ में environment के लेक्चर भी अब आते रहेंगे। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, अ, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। जो चैप्टर है देखो आप चैप्टर वाइज करेंगे, कभी-कभी इससे पहले क्या हो रहा था, अभी चैप्टर नहीं हो रहा था ना यूनियन एंड टेरिटरी में। अब हमको कंप्लीट समझ में आ गया है आर्टिकल 1 से 4, आर्टिकल 1 से 4 हम कंप्लीट डिटेल में जान चुके हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें डायरेक्टली पूछी जा सकती हैं। ये देखो यूनियन एंड इट्स टेरिटरी हमारा ये चैप्टर सिर्फ 30 मिनट में कंप्लीट हो गया। फिर उसके बाद हमारा चैप्टर सिटीजनशिप वाला है। देखो सिटीजनशिप कुछ ज़्यादा है नहीं, पर सिटीजनशिप इसमें करवा लेते हैं। फंडामेंटल राइट जो है नेक्स्ट चैप्टर करवाएंगे। चलो इसको इतने में ख़त्म नहीं करते, बल्कि सिटीजनशिप यहाँ पर कर लेते हैं। देखो सबसे पहले अब देखो, अब बहुत सिंपल है, ठीक है। आर्टिकल को याद करना अपने आप में बहुत ज़्यादा सिंपल रह जाता है। जब आर्टिकल 1 से 4 आता है तो आपको क्या पार्ट 1 में है वो, जिसमें यूनियन एंड टेरिटरी का मेंशन है। फिर मैं कहूँगा पार्ट 2 में, पार्ट 2 में आर्टिकल 5 से 11 तक सिटीजनशिप है। अब आर्टिकल 1 से 4 तक पता चल गया है कि भारत में कौन लोग हैं, कौन से राज्य हैं, कौन सी यूनियन टेरिटरी है और वहाँ कौन लोग रहते हैं। अब वो आर्टिकल आगे आगे धीरे धीरे बढ़ेंगे। देखो एक स्टोरी बहुत अच्छे से समझ में आएगी। कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वालों ने खाली नहीं बनाया है, पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया है, पर्टिकुलर चीज़ में यूनियन एंड इट्स टेरिटरी लिखा है। सेकंड बात करूँ सिटीजनशिप, यानी कि अब अगर भारत देश पता चल गया है कि क्या क्या आता है भारत में, अब उस भारत में रह कैसे रह सकते हो वो भी आपको यहाँ पर से जानना पड़ेगा। तो सेकंड आर्टिकल 5 से 11, देखो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मैंने मेंशन नहीं की हैं, बट बहुत सारी जो चीज़ें हैं जो आपको आ, आ, जो है वीडियो देखते देखते इसमें लिख लेनी है। प्रिंट आउट करा लो, मैं कह रहा हूँ ये साठ ही पेज जो हैं प्रिंट आउट करा लो कल ही, और ट्राई ये करना कि डबल पेजेस में, आगे भी कर रहे हो पीछे भी, ऐसा नहीं कि एक पेज छोड़ के नहीं, डबल पेजेस में करा लेना, ठीक है। दोनों पेज में छपना चाहिए ताकि तीस पेजेस में आपका काम हो जाए। छोटी नोटबुक भी लगे और लास्ट टाइम में इसको तुरंत रिवाइज कर लो। और याद रखना प्रिंट आउट जो जो मैं वीडियो में बोल रहा हूँ, वीडियो में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ जो आपको बाद में याद नहीं रहती, फिर आपको बार बार वो तीन घंटे तीस मिनट वेस्ट करने पड़ते हैं। तो ट्राई ये करो आज ही प्रिंट आउट करा लो या कल प्रिंट आउट करा लेना, तीस पेज की है। या इसको अपने डिजिटल वे में भी याद कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है प्रिंट आउट कराना, डिजिटल वे में अपनी पीडीएफ खोलो, ठीक है, उसके बगल में एक वर्ड फाइल खोल लो, तो जो जो ऐड करना है तो आप डिजिटली इसको रिवाइज कर सकते हो। अब देखो at the time of commencement of the constitution, अब भारत में नागरिकता कैसे मिलेगी। एक तो उसमें यह था ना, इनिशियल में जब भारत आज़ाद हुआ था, नया नया भारत था, तो सिंपल सी बात है कोई कानून तो होगा नहीं ना यार नागरिकता पाने का, तो उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिख दिया था कि आप भारत की नागरिकता कैसे ले सकते हो। तो at the time of commencement, जब भी कमेंसमेंट वर्ड आता है इसका मतलब होता है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। जब अडॉप्ट या इनेक्ट आता है वो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ कब आता है, nineteen forty nine, twenty six November, right, ये चीज़ याद रखना। तो at the time of commencement of constitution, person who is domicile in India, ऐसा पर्सन जो भारत में ही रह रहा है, भारत का ही डोमिसाइल है उसके पास, born and any one of the parent is Indian. छब्बीस जनवरी, देखो मैंने कहा ना जब कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था तो संविधान ने ही बता, बता दिया था कि कौन नागरिक हो गए। एक तो भारत में ही आप, भारत का ही डोमिसाइल है आपके पास, या आप भारत में पैदा हुए हो, या आपका कोई भी पेरेंट्स, ठीक है, पेरेंट जो होगा भारत में पैदा हुआ हो और resident in India for five years, या आप पाँच साल तक भारत में रहे हो तो आप नागरिक हो गए, ठीक है। अब एक और condition, people who came from Pakistan, people who went to Pakistan and return. देखो एक तो ये होता है कुछ लोग पाकिस्तान से आए होंगे पहला, दूसरा कुछ लोग पाकिस्तान गए भी होंगे बाद में भारत वापस आ गए होंगे, before the commencement of the constitution, ठीक है, before the commencement of constitution. तो यहां पर बताए गए हैं तीन पॉइंट जिससे ये संविधान के पॉइंट हैं, ठीक है। अभी जो कानून होगा ना वो अलग पढ़ेंगे हम, लॉ के 1955 का एक्ट अलग पढ़ेंगे। देखो ये कानून है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, आपसे डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या बताया है और लॉ ने क्या बताया है, क्योंकि बहुत बार LAXMIKANT आप पढ़ते हो इतना ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट ही नहीं कर पाते हो। सिटीजनशिप वाला चैप्टर खोल के देख लो, आपको इतने ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया होगा। तो एक ये जो मैं पहली बा, बातें बता रहा हूँ ये कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर बता रहा हूँ, ठीक है, हमारे संविधान में क्या क्या बताया है।
पहला, हमारे संविधान संविधान के आधार पर नागरिकता कैसे मिलेगी। पहला, एक ऐसा आदमी जो भारत का डोमिसाइल हो या उसका जो पेरेंट्स हो भारत में पैदा हुए हो या कोई पाँच साल से रह रहा हो, पाँच साल से रह रहा हो at the time of commencement, 26 जनवरी 1950 से ये डेट काउंट की जाएगी। तीसरा, तीसरा पॉइंट, जो पाकिस्तान से आया है, जो पाकिस्तान चले गया है फिर वापस आ गया है भारत में, before commencement of this constitution, मतलब 26 जनवरी 1950 होने से पहले, मतलब 25 जनवरी में भी आ गया ना वो भारत, तो नागरिक माना जाएगा। और उसमें सोच नहीं सकते, 26 जनवरी 1950 को जब डेट रिलीज की गई ना कि 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान कमेंस में हो जाएगा, पूरी तरह लागू हो जाएगा, तो लोगों ने ऐसा, मतलब पाकिस्तान से इतने लोग वापस आए, जनरली मेजोरिटी हिंदू थे, बहुत सारे लोग वापस आए, इवन मुस्लिम से भी आए जो कि कश्मीर में रहे बाद में, ठीक है। तो क्या हुआ, person of Indian origin residing outside India by registration. तो तीन चीजें हैं, डोमिसाइल होना चाहिए या कमेंसमेंट होने से पहले, चाहे आप पाकिस्तान से आए हो या पाकिस्तान एक बार गए हो फिर भारत आ गए हो, पर 26 जनवरी 1950 से पहले आना था, इसमें भी नागरिकता आपको दी गई थी उस समय। अब तो ये पॉइंट वैलिड है क्या? पॉइंट वैलिड नहीं है, बट संविधान में उस समय यार कोई कानून नहीं था तो संविधान ने ही लिख दिया कि इस तरह से नागरिकता आप पा सकते हो। तीसरा है person of Indian origin residing outside India by registration. आप क्या कर सकते हो, कॉन्स्टिट्यूशन में यह भी लिखा गया है आप इंडियन ओरिजिन के हो पर दूसरे देश में रह रहे हो, मतलब आप सुंदर पिचाई हो सपोज, अभी तो अमेरिकन उनको नागरिकता है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, आप इंडियन भारतीय में पैदा हो, इंडियन ओरिजिन हो, बट बाहर देश रह रहे हो, बाय रजिस्ट्रेशन के थ्रू भी आप भारत की नागरिकता ले सकते हो। रजिस्ट्रेशन के थ्रू एक फॉर्म आता है, उसका कहना है पाँच से सात साल रहो, अलग अलग जगह की अलग अलग रिकमेंड जो गाइडलाइंस होती हैं, ठीक है। तो बाय रजिस्ट्रेशन से हम क्या कर सकते हैं, भारत की नागरिकता पा सकते हैं, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है। नाउ अब हम बात करते हैं कि भारत की जो नागरिकता के लिए कोई कानून बना है क्या? यस, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 1955। अभी मैं 2019 का भी एक्ट बताऊंगा, आई थिंक इसमें मैंने ऐड नहीं किया है, 2019 का भी एक्ट इसमें बता दूंगा, ठीक है। मैंने बहुत सारी चीज़ें ये बताई हैं कि वीडियो के साथ साथ पीडीएफ में जो एक्सप्लेन नहीं होता वो मैं वीडियो में बता देता हूँ। Now ways of acquisition of citizenship under the citizenship, Bharat की नागरिकता आप सिटीजनशिप एक्ट 1955 के बेसिस पे कैसे ले सकते हो? बाय बर्थ, मतलब भारत में आप पैदा हुए हो तो आपको नागरिकता आप ऐसे ही हो जाते हो। आप देखो, आपके पेरेंट्स हैं, आप यहाँ पैदा हो रहे हो, आप ये नहीं कहोगे ना, आप कोई फॉर्म नहीं भरते हो कि इंडियन सिटीजन का फॉर्म भरना है यार, आप बाय बर्थ हो सकते हो। डिसेंट, डिसेंट का मतलब यानी कि माता या पिता, ठीक है, माता या पिता। जनरली ये पहले पिता का ही होता था, जो मदर का है वो 1972 से ऐड किया गया बाद में। मैं इसको और ज़्यादा कंफर्म करके बताऊंगा, बट इतना ज़्यादा UPSC के लिए डिमांड नहीं है, वो पीसीएस के लिए डिमांड है, उसके लिए मैं एक फैक्चुअल बेस्ड भी वीडियो लाऊंगा। बट आप कैसे नागरिकता पा सकते हैं? बाय बर्थ पैदा होके, डिसेंट मतलब माता या पिता, जनरली पिता, रजिस्ट्रेशन के थ्रू, आप भारत रह रहे हो, इंडियन ओरिजिन के हो, रजिस्ट्रेशन के थ्रू आ सकते हो। नेचुरलाइजेशन, आप सात साल से यहीं रह रहे हो भारत में, बाय नेचुरलाइजेशन भी आ सकते हो। रजिस्ट्रेशन में सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट पहले फिल करने पड़ेंगे। नेचुरलाइजेशन में आप रह रहे हो, सात साल हो गए, अब आपको लग रहा है कि यार अब भारत की नागरिकता मुझे ले लेनी चाहिए, तो उसे नेचुरलाइजेशन कहेंगे। रजिस्ट्रेशन में पहले फॉर्म फिल करना पड़ेगा, नेचुरलाइजेशन में आप पूरा रह रहे हो, जब आपकी एलिजिबिलिटी पूरी हो गई कि यस मैं सात साल से रह रहा हूँ भारत में, अब मैं फॉर्म भर सकता हूँ, ठीक है। इनकॉर्पोरेशन ऑफ न्यू टेरिटरी, तो पहला 1955 के एक्ट से बर्थ, डिसेंट, रजिस्ट्रेशन, नेचुरलाइजेशन या इनकॉर्पोरेशन ऑफ न्यू टेरिटरी। मैंने चाइना में हेल्प हमला कर दिया भारत ने, चाइना पूरा हड़प लिया हमने, तो चाइना के जितने भी सिटीजन होंगे वो भारत के सिटीजन ऑटोमेटिकली बन जाएंगे। बट एक तीन टर्म आते हैं जो आपको याद ही रखने हैं। लॉस ऑफ सिटीजनशिप, भारत की नागरिकता कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर आप तीन पॉइंट से जान सकते हो। एक्ट के बेसिस पे पांच तरीके से भारत की नागरिकता ले सकते हो। बट सिटीजनशिप खोने के तीन मेजर कारण हो सकते हैं। रिनाउंसिएशन, इसका मतलब है वॉलेंटरली आप भारत की नागरिकता छोड़ दे रहे हो, तो इस वजह से नागरिकता आपसे छीनी जा सकती है। Second, termination, acquiring foreign citizenship automatically terminate citizenship. Renunciation में तो एक वॉलेंटरली आप छोड़ दे रहे हो, टर्मिनेशन का मतलब है फॉरेन सिटीजनशिप अगर एक्वायर करते हो तो वो ऑटोमेटिकली टर्मिनेट कर देगी आपकी भारतीय नागरिकता। तीसरा है डेप्रिवेशन, मतलब फ्रॉड तरीके से आप भारत में आना चाह रहे हो, compulsory termination by central government in case of fraudulent acquisition of citizenship, मतलब तारबाड़ पार करके अगर भारत में आओगे, ऐसा थोड़ी ना है ना मुन्नी जैसे पाकिस्तान की थी, अब मुन्नी आ रही है तो उसको डिप्राइव कर दिया जाएगा ना फ्रॉड तरीके से। मतलब ये सलमान खान, मुन्नी तो क्या कहें, सलमान खान वो तारबाड़ के अंदर आपने देखी होगी वो कौन सी, बजरंगी भाईजान आई थिंक, उसमें सलमान खान तारबाड़ के नीचे से चला जाता है। इसका मतलब पर्टिकुलर फ्रॉड तरीके से अगर वो पाकिस्तान घुसा है, पाकिस्तान के प्रोविजन हमें कुछ मतलब नहीं है, अगर वो भारत में घुसा होता कोई भी पर्टिकुलर पर्सन फ्रॉड तरीके से तारबाड़ ऐसे पार करके आता है, फर्जी डॉक्यूमेंट बना के आता है, तो उस टर्म को कहते हैं डेप्रिवेशन।
क्या कहते हैं, डेप्रिवेशन। तो रिनाउंसिएशन वॉलंटरली आप नागरिकता छोड़ देते हो। टर्मिनेशन का मतलब होता है अगर फॉरेन सिटीजनशिप आप एक्वायर कर रहे हो then it will automatically terminate your citizenship. And the last one is deprivation, compulsory termination हो जाता है फर्जी तरीके से आप अगर कोई नागरिकता लेते हो। बट मेजर क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया, हमारी जो नई वीडियो आएगी वो फंडामेंटल राइट्स में आएगी, बट मेजर क्वेश्चन है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2019 है ना। सिटीजनशिप अगर हम पढ़ रहे हैं तो हमको सभी पॉइंट के बारे में पता होना चाहिए, जैसे हु आर सिटीजन, कैसे एक्वायर कर सकते हैं, सिटीजनशिप कैसे खो सकती है। बट ये एक्ट था पुराना 1955 का। नाउ मैं बात करूंगा, इस पीडीएफ में नहीं यहाँ पर ऐड किया है, जो मैं बताने वाला हूं वो आपको अपना मैनुअली ऐड करना है। 2019 का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, इसके चलते हुए इस एक्ट में क्या लिखा गया, तीन देश हैं, बांग्लादेश, इंडिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। इंडिया क्यों, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इन तीन देश से अगर कोई भी धर्म के लोग आना चाहें, माइनॉरिटी जनरली, तो वो भारत में आ सकती है और भारत की नागरिकता ले सकती है। कौन कौन से धर्म हैं वो? हिंदू, सिख, जैनिज्म, बुद्धिज्म, क्रिश्चियन, ये सब धर्म आ सकते हैं भारत में, मतलब इन धर्मों के लोग भारत में आ सकते हैं और भारत की नागरिकता ले सकते हैं, एक्सेप्ट मुस्लिम। हालांकि सबका सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का प्रोटेस्ट आप सबने शाहीन बाग में जो महिलाएं बैठी थी, शाहीन बाग ने आपका प्रोटेस्ट देखा होगा। सिटीजनशिप मतलब जो नागरिकता कानून आया ना 2019 का, वही प्रोटेस्ट चल रहा था। तो कानून ही यह है कि बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान जो हमारे पड़ोसी मुल्क हैं, जनरली भारत सरकार का ऑफिशियल स्टेटमेंट तो यही कहना था कि वहाँ की माइनॉरिटी को बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता है, तो पर्टिकुलर मुस्लिम तो मेजोरिटी में है वहाँ तीनों ही देश में, वहाँ उनके साथ कोई एक्सप्लॉयटेशन उतना ज़्यादा नहीं होता। तो हिंदू, सिख, ईसाई, बुद्धिज़्म, जैनिज़्म, जैन धर्म के लोग भारत में आ सकते हैं, नागरिकता ले सकते हैं। तो इस पर शाहीन बाग आप कहोगे इशू क्या रहा फिर? सिंपल सी बात है यार, हमारी मुस्लिम कम्युनिटी के सेंटिमेंट हर्ट होंगे ना। हमारी मुस्लिम कम्युनिटी ये कहेगी कि आप हिंदू धर्म को, सिख धर्म को, जैन धर्म को, बुद्ध धर्म को बुला रहे हो, नागरिकता दे रहे हो आप उनको, तो मुस्लिम कम्युनिटी क्यों क्यों नहीं? वहाँ भी एक्सप्लॉयटेशन जो भारत की नागरिकता लेना चाहता है ले सकता है। एक तो इस मुद्दे पर बहुत बड़ा आर्गुमेंट हुआ। दूसरा आर्गुमेंट इस मुद्दे पर भी हुआ कि यार वैसे ही बहुत सारी अपोजिशन जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जैसे कांग्रेस, 2019 का टाइम था बीजेपी सरकार का, अभी भी बीजेपी सरकार है, तो उसमें ही अपोजिशन की बात आते हैं। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में ये मुद्दा उठाया, शाहीन बाग तो दिल्ली में है, वहीं प्रोटेस्ट चल रहे थे। दूसरा, अपोजिशन जो कांग्रेस लीडर है उन्होंने ये कहा कि वैसे ही भारत में पॉपुलेशन इतना ज़्यादा है, आप अपनी कंट्री के ही लोगों को सर्व नहीं कर रहे हो, बहुत सारी मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है, 40% से ज़्यादा बिलो पॉवर्टी लाइन काम कर रही है, बहुत ज़्यादा गरीब जनता है, तो आप अपने ही लोगों के लिए रिसोर्सेज फुलफिल नहीं हो रहे, तो आप दूसरे देशों से कैसे, अ, जो है नागरिकता दे सकते हो। ये कंट्रोवर्सी रही है। हालांकि, हालांकि 2019 का सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में यही चीज़ें लिखी गई हैं, राइट। चलिए अब आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। 50 मिनट का 1 घंटे का ये लेक्चर हो चुका है कंप्लीट। अगर मैं इसमें 9 मिनट की वीडियो और ऐड कर दूं जो ट्रिक्स वाली है, तो फिर ये कंप्लीट 1 आवर का लेक्चर हो जाएगा। और 1 आवर का कंप्लीट पैकेज आप इसको सुनिए, आपके यहाँ से 2 चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी और दूसरा हो जाएगा आपका सिटीजनशिप। तो आई थिंक आपका ये मैं कल कराने वाला था, वैसे मैंने सोचा इसको आज ही इंक्लूड कर दें, तो आज सिर्फ यही वीडियो आएगी, इसको कंप्लीट देखो। और सभी लोग मुझे मैसेज करो व्हाट्सएप में पर्सनल, जो भी इस मुद्दे से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है, 7505134891, राइट। अगला आएगा फंडामेंटल राइट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। और यार 12 से लेके 35 आर्टिकल, तो यार हर एक आर्टिकल को मैंने यहाँ पर, आ, पूरा पढ़ेंगे। फंडामेंटल राइट वाला थोड़ा चैप्टर बड़ा होगा। फिर डीपीएसपी आएगा, देखो डीपीएसपी आने तक हमारे कितने चैप्टर हो जा रहे हैं, ठीक है, 18 पेज हो जा रहे हैं, मतलब कंप्लीट 20 पेज हो जा रहे हैं फंडामेंटल राइट। और अगला चैप्टर फंडामेंटल राइट का आई थिंक मैं सिर्फ एक ही, अ, वीडियो में करा दूं फंडामेंटल राइट का, क्योंकि, अ, पर्टिकुलर ये 2 घंटे का भी बन सकता है। फंडामेंटल राइट एक ही बार है और अच्छे से इसको करेंगे। अभी तक हम यूनियन एंड टेरिटरी सिटीजनशिप कर चुके हैं, क्योंकि पार्ट 1 में देखो सीक्वेंस है, अलग नहीं जा रहे। पार्ट 1 में यूनियन एंड टेरिटरी है, पार्ट 2 में सिटीजनशिप है, और पार्ट थर्ड में, पार्ट थर्ड में हमारी क्या हो जाएगी फंडामेंटल राइट। पार्ट 4 में डीपीएसपी, वो तो बात की बात है, पर आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.